November नू Financial Literacy Month यानि के वित्ती सिखलाई महीने वजो भी जाने आ जानदा है एस महीने विच वित्ती माहिर लोका दिनाल ए जानकारी सांजी कारदेहान की अपने finances नू की में प्लान करना है अथे अपने parents ते अपने कारदेहान देनाल, finance अथे budget बारे किस तरीके नाल गाल बात करनी है जही ही कुछ मुद्यां ते गाल करन लई आज साथ देनाल, Certified Financial Partner Mr. Ravi Chhabra मौझूद खान जो सानू वित्ती पक्खों अपने अपनों मजबूत रखन बारे को जानकारी देंगे रवी जी तो अड़ा स्वागत है Thank you रवी जी सब तो पहला से गाल करांगे कि finance बारे अपने कारदेहान देनाल या फिर अपने parents देनाल गाल करना क्यों जरूरी है फिर फिरानसी की बात होना बहुत जरूरी है क्योंकि इसके बिना लाइफच चल ही नहीं साथी तो आप इसके एपने सेथे स्पांसर की हैं they are in this country but they do not have any savings what they have that's back home in India उनकी अपनी वरीज हैं because यहाँ पे वो हम पे डिपेंडेंट हैं उनकी जो भी असेट्स हैं वो इंडिया में हैं they may or may not have any pension or order security I think उसको शुरौने में दस साल लगते हैं दस साल तक आपको कुछ नहीं मिलता है साउदेशन पेरिंस देनाल असी एक conversation की वें शुरू कर सकते हैं क्योंकि साउदेशन करादा महौल हलका डिफरेंट हुंदा Canadian जड़े थो दे बॉर्ड औरेस्टा उना व्यक्तिया ना लो ते असी उना नाल एक conversations की वें शुरू कर सकते हैं तो सबसे अच्छा तरीका क्या है कि आप एक certified financial planner को जो इस field में हैं जो elderly planning के साथ डील करता है आप उनको introduce कर सकते हैं और वो आपके बिहाब पे उनको different scenarios बता सकते हैं जो certified financial planners हैं वो F.P.Canda के तुरू educated and certified होते हैं they have their own book of ethics which they have to follow and they are planners, they are not sales people so they can come and talk to you, know you, look at your needs, look at your budget, look at your feelings, your comfort level with money and based on that they can guide you, they can teach you about so many things that you can do और सबसे जरूरी चीज़ जो पेरेंट्स के साथ हो जाती है, that's the will making कि will का होना बहुत जरूरी है अगर will नहीं हो तो बाद में जो भी पेरेंट्स के नामें बैंक एकाउंट भी हैं उनको भी ट्रांसफर करना या क्लोज करना बहुत मुश्किल हो जाता है या अगर किसी की ओवर्सीज प्रापर्टी है उसको ट्रांसफर करना मुश्किल हो जाता है तो एक तो विल सबसे जरूरी है दूसरा फिर उनके दूसरा आहम हिस्सा जो आता है कि we all are getting old, we are reaching a stage where we may not be capable of taking care of ourselves तो उस केस में उनकी क्या इच्छा है वो घर पेदार चाते हैं, वो ओल जाना चाते हैं या वो किस तरह से उसको चीज को करना चाते हैं वी शुड है इस क्वेशन वेरी फ्रीली कि in Indian families we have that taboo of we don't talk about death मौत की हम बात ही नहीं करते हैं और that's the universal truth, वो एक नहीं दिन सब के साथ होना है तो it's always better to talk about those things, कि उनकी विशिस क्या है मान लो कुछ पेरंस इस तरह दिया, जिनना या प्रॉपर्टी इस इंडिया चा, तो उ एथे आगे ते हुनो एथे रहरेया, उना पेरंस दिनाल बच्चे एक conversations के में शुरू कर सकते ने उनके साथ हमें सिर्फ एक ये बोलने हैं उनको कि वो अपने विल जरूर बनाएं और वो जिसको जो कुछ भी देना चाहते हैं वो उनकी मर्जी है ये नहीं कि वो हमसे विल डिस्क्लोज करें और उनको क्या की है एक और जो मैंने देखिया परिशानी मैकिसमम लोगों के साथ की नाम की स्पैलिंग चार्ट रहा के काघजों में चार्ट नाम की स्पैलिंग्स होती हैं ये शुच्हाओ अबरीड़ करते हैं ये तो कि नाम की नाम काई रहाँ होती है तो अग्यों बह्त रहाँ है तो में एड़ देखिए लियुचा एंडल में सटीब काना लिश ये नाम की नाम की सो बिढ़ी लुचा है पर एक रहा दिखानी है कि आपानों करना चाहिए गा सावजीशन करा देख्या गया कि उन्हादी विच तारना हुंदी है कि जेडी उन्हाने प्रॉपटी अर्जित की तिया या उन्हाने कमाई की तिया जादा तर कमाई जेडिया लड़के देकोल जान दिया मेल देकोल तेकी तुसी पिछले कुछ साला दे विच एस तारना विच चेंज आनदा देख्या कि हुन जेडी वैल्थ हुन दिया लोका देकोल ओ कि अपने बच्चा दे विच बराबर बांटे ने जोलाव बहुत आ रहा है यह पेड़ा बेटा बेटी सबकोर बांटे है और बच्चों की सोच में बढ़ा बांटे है और बच्चों की सोच में बद्लाव आ रहा है मैंने ऐसे भी केसिज देखे हैं जहां बच्चे बोलते हैं कि आपने सारे पैसे खरच करो, आप किसके लिए बचा रहे हो या किसके लिए जोड रहे हो, हमें आपके आशिरवाद के लब और कुछ नहीं चाहिए, तो ऐसे भी केसिस में देखे हैं, लेकिन पेरिंट्स पेरिंट्स हैं, या कभी अगर कोई एक बच्चा जो इंडिया में है, या किसी वज़ा से वो फाइनिशली वीक है, उसके लिए कुछ जादा करना चाहते हैं, तो वैसा भी कर देते हैं, यह सब हर एक परिवार से परिवार तक बदलता है, कोई ऐसा फिक्स आंसर नहीं है, बट वो जो आपने बात की धाना की लड़के को जाएगा, लड़की को नहीं जाएगा, वो काफी हद तक चेंज हो रही है, मैं यह नहीं कहूंगा की 100% चेंज हो चुकी है, बढ़ हां, काफी हद तक वो बदलाव आ रहा है, रवी जी, थैंक यू वेरी मच, तुसी नासे सनु यह जानकारी दिती की असी अपने पेरेंस दिनाल और अपने कार्दय दिनाल बजटिंग दियां, फाइनांसिस दिके में गल कर सकते हैं, बलकि सानु टिप्स भी दिते की किस तरीके नाल उनाबे नाले समवाज शुरू किता जा सकता है, थैंक यू, थैंक यू जी,